दोस्तों, आज मैं आपको वेस्टीज में ज्वाइन करने का बिल्कुल नया तरीका बताने वाला हूं। ये जो ज्वाइनिंग का तरीका है अभी अभी कंपनी ने अपडेट किया है। पहले हम जब ज्वाइनिंग करते थे तो जिसको भी हम ज्वाइन करवाते थे, जिस भी आदमी को हम ज्वाइन करवाते थे तो उसके मोबाइल नंबर पर जो है एक OTP code आता था। लेकिन अब जो एक नया ज्वाइनिंग प्रोसेस कंपनी ने स्टार्ट किया है, इसमें जो है आपके मोबाइल नंबर पर जो है OTP code नहीं आएगा। बिना OTP code के ही आप किसी को भी वेस्टीज में ज्वाइन करवा सकते हो। तो वो तरीका क्या है वो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। बिल्कुल नया तरीका है, इसलिए ये वीडियो और आपको कहीं मिलने वाला नहीं है और दूसरा कोई आदमी बताएगा भी नहीं। चलिए इस नए तरीके से कैसे ज्वाइनिंग करवाना है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले गूगल पर सर्च कीजिए शॉप वेस्टीज। इसका शॉपिंग वाला जो ऑफिशियल वेबसाइट है ओपन हो जाएगा। इसको हम लोग ओपन करेंगे, shop.myvestige.com। यहाँ पर हम अपना जो है डिस्ट्रीब्यूटर आईडी और पासवर्ड डाल के ज्वाइनिंग मतलब कि लॉगिन करेंगे। इस तरह से लॉगिन होने के बाद पैनल खुल जाएगा। याद रखिए, आप केवल वेस्टीज के शॉपिंग वाले इसी साइट से आप इसकी ज्वाइनिंग इस तरह से बिना OTP करवा सकते हैं। आप चाहो तो स्मार्टफोन में भी गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन करके माई शॉपिंग वाला साइट जो है माई वेस्टीज का खोल सकते हो और फिर जो है यहाँ से करवा सकते हो। अब हमको क्या करना है, आगे यहाँ पर देखिए रजिस्टर का बटन है, रजिस्टर को क्लिक करना है। अब यहाँ पर जिसके अंडर में ज्वाइनिंग करवाना है अपलाइन डिस्ट्रीब्यूटर आईडी, जैसे कि मैं आपको अपना आईडी डालूंगा, मेरा नाम और मेरा लास्ट नेम आ जाएगा। तो जैसे ही डिस्ट्रीब्यूटर आईडी डालोगे अपलाइन का, ठीक है, वो आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कंट्री सेलेक्ट करना होगा, जो भी इंडिया है या जो भी है। उसके बाद आपको यहाँ पर डाउनलाइन आईडी सेलेक्ट करना होगा। चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको। तो ऊपर मैंने अपलाइन आईडी डाल दिया है। अब डाउनलाइन डिटेल्स में इंडिया सेलेक्ट किया, यहाँ से डाउनलाइन आईडी आएगा। कोई भी आईडी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जो है अपना जिसको भी ज्वाइन करवाना है, ठीक है, उसका यहाँ पर आपको टाइटल सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पर उसका नाम डालना होगा, जैसे कि हम डालते हैं, ठीक है, ये नाम डालते हैं और उसके बाद लास्ट नेम डालते हैं, ठीक है। और यहाँ पर DOB डाल भी सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो। जहाँ जहाँ स्टार मार्क है वो डालना है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम। यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नंबर डालना होगा, मोबाइल नंबर हम डाल देते हैं। उसके बाद ईमेल आईडी डालना होगा। बाकी चीज़ जो है आप छोड़ सकते हो और उसके बाद डायरेक्ट यहाँ पर सबमिट को क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अपलाइन डिस्ट्रीब्यूटर आईडी डाल दिया हमने, उसके अनुसार नाम आ जाएगा।
कंट्री सेलेक्ट कर लीजिए, डाउनलाइन का आईडी यहाँ से आप चूज कर सकते हो, बहुत सारे आईडी डिस्प्ले होंगे। एरो को क्लिक करने के बाद कोई भी चूज कर लीजिए, आप रिफ्रेश भी कर सकते हो। टाइटल जिसको ज्वाइन करवाना है उसका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालना है। जो जो जरूरी है वहां पर स्टार मार्क है वो डालना है। ये डाल के आप जो है सीधे यहाँ पर सबमिट बटन को क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर एक मैसेज आ गया, you become a distributor with Vestige, your distributor ID, ये जो कि हमने सिलेक्ट किया था। ओके को क्लिक कर देते हैं। अब आपको एक एसएमएस आएगा। किसको आएगा एसएमएस? जिसको आपने ज्वाइन करवाया है, जो नया डिस्ट्रीब्यूटर बना है उसके मोबाइल नंबर पर मैसेज जाएगा जो आपने दिया था, और उसका डिस्ट्रीब्यूटर आईडी जो आपने चूज किया था वो वाला, और एक पासवर्ड जाएगा, और वो भी जाएगा रेफर्ड भाई abhishek anand, मतलब मेरा नाम जिसका अपलाइन में मैंने आईडी डाला है, ठीक है, मेरा नाम, वो भी जाएगा। देखिए तो ये चीज उनको डिटेल्स जाएगा और फिर उनको बोलेगा welcome to Vestige, download app and start your business, Vestige marketing, ठीक है। और उसका जो है ना एक शॉपिंग एप्लीकेशंस का जो है यहाँ पर जाएगा। अब यहाँ पर जो नया डिस्ट्रीब्यूटर हमने बनाया उसको आईडी पासवर्ड मिल गया है, तब उसका काम यहाँ से स्टार्ट होता है। उसको क्या करना है समझिए। अब उसको भी शॉप वेस्टीज वाले साइट में जाना होगा, shop.myvestige.com पर जाना होगा और यहाँ पर जो है लॉगिन क्लिक करके लॉगिन करना है। का जो नया एसएमएस आया है डिस्ट्रीब्यूटर आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना है। ये काम उनको खुद से यहाँ पर करना होगा, ठीक है, क्योंकि अपलाइन ने आपका आईडी लगा दिया है, आपको आईडी पासवर्ड मिल गया, लेकिन बाकी का जो पेंडिंग रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट आपको करना है। जैसे ही आप लॉगिन करोगे आपको कोई दूसरा काम यहाँ करने नहीं देगा। सबसे पहले आपको लॉगिन कर चुके हो लेकिन आपका रजिस्ट्रेशन अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है, आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर ओके बटन को क्लिक करोगे। अब यहाँ पर देखिए आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना पड़ेगा, I am at least 18 year old and citizen of India accept करना पड़ेगा। उसके बाद इंडिया, यहाँ पर जो आपका नाम तो पहले ही अपलाइन ने डाल दिया था।
अब आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, अपना एड्रेस डालना है सही सही, क्योंकि आप खुद से डालोगे। ये अपलाइन ने तो आपका काम कर दिया है, ये खुद से करना है आपको। आपका मोबाइल नंबर ऑलरेडी डाला हुआ है, ठीक है। अपना नॉमिनी नंबर नेम डाल सकते हो, ठीक है। अपना ईमेल एड्रेस आपका डाला हुआ है, उसको वही रहने दीजिए, या बदलने का ऑप्शन है तो बदल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पिन कोड डालना है, सिटी डालना है, स्टेट डालना है, ये सब डालना है, जरूरी है डालना। आपके अपलाइन को तो डालना जरूरी नहीं था, वो तो आपका रजिस्ट्रेशन कर दिया, लेकिन अब आपको डालना जरूरी है और डाल के आपको यहाँ पर सबमिट करना जरूरी है कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के लिए। तो ये सारा डिटेल आपको भर के सबमिट को क्लिक करना है। सारा काम पहले हम कर लेते हैं। आप देख सकते हो कि सारा डिटेल्स हमने डाल दिया है यहाँ पर। आपको मैं बता दूं, आप अपना नाम चेंज कर सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ पर जो है नाम चेंज करने के साथ साथ एड्रेस चेंज कर सकते हो, एड्रेस तो डालना ही है आपको। मोबाइल नंबर आप चेंज नहीं कर सकते हो, आप ईमेल आईडी चाहो तो चेंज कर सकते हो। सारा डिटेल डालने के बाद जो है आपको यहाँ पर सबमिट बटन को क्लिक करना है। डेट ऑफ बर्थ भी आपको डालना है। अब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है, यहाँ पर ओके को क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना केवाईसी यहाँ पर अपलोड कर लेना है। अपना डिस्ट्रीब्यूटर आईडी डालिएगा, अपना फुल नेम डालिए, अपना डॉक्यूमेंट, ठीक है, अपना डॉक्यूमेंट डालिए। जैसे आधार कार्ड है तो आधार कार्ड का नंबर डॉक्यूमेंट नंबर में डाल सकते हैं। और फिर जो है यहाँ पर अपना आधार का फोटो अपना डाल दीजिए। बाद अपना DAF जो है यहाँ पर अपलोड आप कर सकते हो। तो यहाँ मैसेज आ रहा है कि DAF already uploaded for distributor number, तो आपको DAF यहाँ पर अपलोड करने की जरूरत नहीं है। अपना KYC जरूर यहाँ पर आके अपलोड कर लीजिए, बहुत जरूरी है। ओके, तो ये आपका पूरा ज्वाइनिंग प्रोसेस है। ये जो ज्वाइनिंग प्रोसेस है बिना OTP के हो जाता है। याद रखिए, सबसे पहले अपलाइन जो है आपका आईडी लगाएगा अपना लॉगिन करके शॉपिंग वेबसाइट में। उसके बाद आपके नंबर पर आईडी पासवर्ड जाएगा, डिस्ट्रीब्यूटर आईडी पासवर्ड, आपसे लॉगिन करके आपको कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके बाद अपना केवाईसी आपको अपलोड करना है, तब जाके फुल रजिस्ट्रेशन ये आपका माना जाएगा। ठीक है, आप खुद से कैसे ज्वाइन कर सकते हो वो भी मैं आपको बता देता हूं। मेरे वेबसाइट पर आइए, myvestigeforyoublogspot.com, यहाँ पर how to join है, इसको क्लिक कीजिए। बिल्कुल खुद से ज्वाइन कर सकते हो मेरा रेफरल कोड इस्तेमाल करते हुए। ये आपका ज्वाइनिंग एप्लीकेशन है वेस्टीज का ऑनलाइन शॉपिंग ऐप, इसको इंस्टॉल करना होगा मोबाइल में। ज्वाइनिंग का स्टेप बाय स्टेप वीडियो है, इसको वॉच कीजिएगा। ठीक है, रेफरल कोड जरूर डालना है, तभी आप जो है मेरे डाउनलाइन में ज्वाइन हो पाओगे, याद रखिएगा। ठीक है, इसका लिंक जो है ना मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप फॉलो कर लीजिएगा। Thank you.